और ऑल इंडिया में को प्रथम स्थान है वो आयो है।
चाहते हो तो गवर्नमेंट में ही अपने बच्चे को पढ़ाना चाहिए। तो मैंने साथियों की बात को माना और मेरे बच्चे को मैंने गवर्नमेंट स्कूल में दाखिला करवाया।
है। काफ़ी बार इंसान टूट भी जा है कि बस मेरा अब आगे हो पाओगो या को नहीं हो पाओगो। तो आंटी जी पूरी हिंदी बोलेंगे आज तो।
कि गाँव में ढाणी में रह के भी अपना जो बच्चा है वो वो लक्ष्य हासिल कर सकें जो कि वो जो सपना वो देख रहे हैं।
भाई वो कहा होता है कि अपना देसी भाषा में बोले सपूत का पग तो पालना ही दे।
पालना भी दिखी।
हाँ तो ये बच्चे है ना शुरू से ही होनहार थे।
मेरे भैया दिल्ली में तैयारी करते हैं तो मैं एक बार रूम पे गया था तो ये दिन रात लगे रहते थे। इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी, यहाँ तक कि ये नहाते भी नहीं थे। इन्होंने।
प्रिंस कॉलेज सीकर बना दिल्ली का राजेंद्र नगर और मुखर्जी नगर। ग्रेजुएशन के साथ करें आईएएस और आरएएस की तैयारी। प्रिंस कॉलेज सीकर में संपर्क करें।
राम राम जी मोक्ष झलको झुंझुनू पर थारो बहुत बहुत स्वागत है। मैं पहुंची हूँ चनाना और चनाना के अंदर ही मेरे साथ में अभी पुनीत मीणा जी ही और बहुत ही अच्छी जॉब है वह लागे ही। अब थे सोच रहे होगा कि भाई के नौकरी लागे ही, मैं बताना चाहूँगी जो एस टी वर्ग अभी पूरा ऑल इंडिया में को प्रथम स्थान है वो आयो है। अखिल भारतीय अभियांत्रिक सेवा में आपको फ़र्स्ट नंबर आयो है। तो बातचीत करांगा जानांगा कि भाई की जर्नी है बा कसी क्रिया जाकर घर यहाँ पर पहुँचे हाँ बाका माता पिता जी परिवार का लोग ही पीछे ही और आकी छोटी सी जर्नी जर्नी के साथ में आपको स्ट्रगल है वो कहीं को सो के रियो है कठियाऊ ये तैयारी करी ही भाई सरकारी स्कूल में या पढ़ा है या प्राइवेट स्कूल में पढ़ा बस सारी जानकारी आप प्राप्त करांगा। तो थोड़ो सो मैं तो मैं बता चुकी हूँ फिर भी अपना बारे में परिचय दे इसको।
जी मेरी पढ़ाई प्रारंभिक पढ़ाई जो पहाड़ी में हो रही है सरकारी स्कूल में करी है।
हम्म,
उसके बाद मैं साइंस लेके मैथ मैथ से मैंने इंजीनियरिंग की है बीटेक करी है आईआईटी कानपुर से।
हम्म, हम्म,
उसके बाद ये मैंने एक साल आईओसीएल है जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड है वहाँ पे जॉब किया है।
हम्म,
उसके बाद इस इस बार इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज में मेरा इस बार सिलेक्शन हुआ है एस टी वर्ग में मेरी 1st रैंक है।
हम्म। गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ के बच्चों कुछ कर कौन पाए?
जी बिल्कुल कर सकता है यदि प्रॉपर गाइडेंस और मतलब हार्ड वर्किंग हो बच्चा तो कोई मतलब कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
सरकारी और प्राइवेट का ऐसा कुछ डिफरेंस नहीं है, बस वही है बच्चे पे भी डिपेंड करता है और कई बार मार्गदर्शन की कमी रह जाती है जो मतलब सरकारी स्कूल में इतना ध्यान नहीं देते हैं कई बार, जो प्राइवेट स्कूल में थोड़ा ज़्यादा स्टूडेंट पे फोकस कर देते हैं तो इस कारण मतलब उसी प्रकार।
हम्म। थोड़ा सा अपनी थिंकिंग बस ईज होगी।
हाँ मतलब भाई वो तो वैसे थिंकिंग भी होगी जैसे आप बोल रहे हैं कि प्राइवेट में अच्छा पढ़ाते हैं इसलिए सरकारी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते नहीं है लोग।
हम्म हम्म हम्म
वो एक दिमाग में बना के रखा है लेकिन कई स्कूलों में अच्छी तरह पढ़ाई कराते हैं और वहाँ पे मतलब काफ़ी लोगों का सिलेक्शन होता है।
हम्म हम्म,
जैसे मेरा देख लीजिए अभी आर एस में भी आए हैं लोगों का, उनका भी कई लोगों का सरकारी स्कूल से हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसी कोई बात नहीं है, प्राइवेट स्कूल में ज़्यादा मतलब नाम ही बना रखा है बट पढ़ाई सरकारी स्कूल में हुआ है बात को।
हम्म हम्म।
टेंथ तक थे अठे पढ़ा, बी के बाद मैं झुंझुनू गया, जयपुर गया, सीकर गया?
जी मेरी इलेवन ट्वेल्थ तो गुढ़ाकोट जी से, उसके बाद में मैंने एक साल कोचिंग करी थी कोटा से, बीटेक किया मैंने आईआईटी कानपुर से, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मेरा ब्रांच है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
उसके बाद में मैंने तैयारी करी है, दिल्ली से तैयारी करी है, तो वहाँ से तैयारी करके मैंने गेट, जो गेट गेट एग्ज़ाम होती है, जो मतलब जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए होती है।
अच्छा। हम्म, हम्म,
बच्चे इंजीनियरिंग करते हैं तो उनके पास कई अपॉर्चुनिटीज़ रहती हैं। जैसे कुछ लोग हैं, जैसे कई लोगों की यह हुआ है कि भाई मैं प्लेसमेंट ले लिया, कहीं को ये है कि गेट के थ्रू दे के कोई पीएसयू में चल जाऊँ, कहीं प्राइवेट कंपनी में चल जाऊँ, कहीं को है कि एम टेक कर लिया, कहीं को है कि हमारे एग्जाम है इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम है तो में चल जाऊँ, कहीं IES की तैयारी करी, तो अलग अलग अपॉर्चुनिटी हुआ है, बहुत सारा ऑप्शन हुआ तो मेरे जहाँ मैं गेट की एग्जाम भी दी, भी मैं एम टेक का ऑप्शन भी हुआ है, और जहाँ पी एस यू भी कंपनी हुई वहाँ में भी बढ़िया मतलब गवर्नमेंट कंपनी हुई वहाँ भी बढ़िया प्लेसमेंट लागे।
हम्म, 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 बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म,
इसके अलावा जहाँ इंजीनियरिंग सेवा है तो या यूपीएससी करवा है, जहाँ अपने IES हुआ है, सिविल सर्विस सिविल सर्विसेज हुआ है, वहीं IES की इंजीनियरिंग सर्विसेज भी हुआ है, तो बी के हिसाब में या बराबर की परीक्षा है, लेकिन बांको थोड़ा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर को मतलब जनता को काम रहे, इको थोड़ा मतलब सब्जेक्ट जो मेरी ब्रांच से रिलेटेड है, हाँ थोड़ा पीछे को मतलब जो मेन काम जो जो इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ, जो जो इंजीनियरिंग रिलेटेड जो काम कर रहा हूँ, जहाँ मेरे इलेक्ट्रिकल जो पावर से रिलेटेड जो भी काम इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ नीचे ऑफिसर जो एडमिनिस्ट्रेट कर रहा हूँ, तो वो आंखों काम रहे।
हम्म, यो थोड़ा पीछे को काम रहे। हम्म।
तो
देखा तो बचपन गांव में बितायो है, माता पिताजी के साथ में रहा हो, एक कहीं को माहौल देखियो थारा आसपास में, कभी यहाँ सोची ही कि कि आपा ई मुकाम तक पहुंचांगा, या कि मतलब बचपनों के सोची कोई बिजनेस की ही या कि भाई छोटी मोटी की भाई आपा जॉब लग जावांगा?
नहीं नहीं, मेरी स्कूलिंग जैसे सरकारी स्कूल से हुई है और गांव से ही हुई है, तो उस टाइम तो मेरे को इतना पता नहीं था, टेंथ ट्वेल्थ तक ज़्यादा नॉलेज नहीं था, वही एट्थ एट्थ करना है टेंथ करना है इतना ही था।
हम्म, हम्म,
फिर जैसे इलेवेंथ में आए तो इलेवेंथ में मैथ के थ्रू मतलब वो थोड़ा ध्यान आया, लोगों ने बताया, पापा जी ने भी मतलब लोगों से पूछ के थोड़ा वो टीचर हैं तो उसी प्रकार उनको जो उनको जानते हैं लोगों को वो कि किसने आईआईटी किया हुआ है, किसने मतलब आगे क्या किया हुआ है, तो वो गाइडेंस लेते रहते थे लोगों से, वो उन्होंने मेरे को उसी प्रकार गाइडेंस ले लेके लोगों से बताया।
हम्म,
तो वही है कि मतलब अपने आसपास होते हैं लोगों से, उनको अपने मतलब गाइडेंस का काफ़ी चांस मिलता है। वरना उस टाइम आईआईटी मैंने 2015 में मेरा सिलेक्शन हुआ था आईआईटी में, तो उस टाइम हमारे गांव में यहाँ पे चनाना में भी एक दो लोग थे और हमारे जैसे लोयल है तो वहाँ पे भी एक दो लोग एक दो लोग ही थे मतलब, तो उस टाइम इतना नॉलेज।
हम्म, हम्म, हम्म। आपको गांव लोयला या चनाना है?
हम रहते चनाना में लेकिन गांव लोयल है।
अच्छा, वही पैतृक गांव है जो आपका पिताजी को जन्म होयो हो, दादाजी का जन्म होयो हो, वो लोयल है और रवि चनाना में ही। काफी सारा बच्चा देख रहे हैं जो अभी आठवीं में ही, दसवीं में ही, बारहवीं में ही, क्योंकि अठारह बीस साल के लगभग का जो स्टूडेंट ही वह काफी हमारा फॉलोवर ही बन थे कि कुछ कहना चाहोगा और बन की तरीका पढ़ाई करनी चाहिए, थोड़ा थे गाइड करो कि थे कि क्या थारी लाइफ में पढ़ाई करी है।
नहीं, मैं तो यही बोलूँगा कि मतलब ज़िंदगी में एक पहले से सोच के रखना चाहिए कि क्या अपने को आगे क्या बनना है, मतलब डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो उसके लिए पूरा मतलब एक गोल सेट करो और उसी के हिसाब से पूरी अपनी मतलब पूरा मेहनत करो, पूरा प्रयास लगाओ मतलब।
हम्म।
और पूरा मतलब लोग जो आसपास में ही सेकंड गाइडेंस लो, कोई भी आसपास में है, सीनियर है, जूनियर है, कोई भी है, तो उससे मतलब पूरी मतलब पूरी मेहनत उनकी भी मतलब उनको भी बोलो कि मेरे को ये करना है, मेरे को ये यहाँ पे जाना है, इस सर्विस में जाना है, तो वो लोग आपकी मदद ज़रूर करेंगे। ऐसा कोई है नहीं, आपके पास गाइडेंस की कमी होती है बेसिकली और कुछ नहीं होता है। मेहनत सभी करते हैं, गाइडेंस का थोड़ा रहता है, तो वो आजकल हर सेवा में हर मतलब आईटी है और भी है, तो कोई ना कोई मिल ही जाता है गांव में या शहर में, तो उससे आप गाइडेंस की ज़रूरत है तो गाइडेंस ज़रूर लेना चाहिए। मैं तो ये बोलूँ।
तो थाने गाइड करने वाला कौन है?
हमारा पापा जी ही बेसिकली, और बाद में तो समझदार होगा इतना बस।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन शुरू में जो इलेवेंथ है, टेंथ है, ट्वेल्थ है, आईटी है, तो उसके बाद में तो पता चल जाता है, तो समझ में आने लग जाता है, लेकिन यहाँ तक इनका काफ़ी कंट्रीब्यूशन रहा है।
हम्म। देखो जब भाई पढ़ाई करो तो काफ़ी सारी दिक्कतों को भी सामना करना पड़ा है, काफ़ी बार इंसान टूट भी जा है कि बस मेरा अब आगे हो पाओगो या को नहीं हो पाओगो, तो बी दौर पर बच्चा ने क्या करना चाहिए?
अब देखो आजकल कंपटीशन बढ़ रहा है, हर हर वैकेंसियाँ कम हो रही हैं, कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, लोग भी बढ़ते जा रहे हैं, पढ़ाई करने वाले बहुत लोगों के, तो वही है, आपका उस सिलेक्शन उस सर्विस में नहीं हो पा रहा, उस एग्जाम में नहीं हो पा रहा सिलेक्शन, तो आप मेहनत करते रहिए।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि मतलब आपका उसी और भी एग्जाम्स हैं जिनमें आपका निकल जाएगा। ऐसे मेरे भी मतलब कई दोस्त हैं, तो मतलब वो तैयारी किसी चीज़ की कर रहे थे, लेकिन उन्होंने उनको ज़रूरी नहीं कि उनको वही सेवा मिली है, वही एग्ज़ाम मतलब वही मतलब उनको जॉब मिली।
भाई भाई एग्जाम फाइट करी है भाई,
हाँ, ब-, ब-, लेकिन बाकी इतनी तैयारी होगी कि वह दूसरी एग्ज़ाम भी मतलब पार कर गया, मतलब जहाँ आई की कर रहा तो वह सी जी एल कर लिया, फिर दूसरी एग्ज़ाम कर ली, तो मतलब ज़रूरी नहीं है कि तरो बी एग्ज़ाम पे एक एग्ज़ाम पे फोकस रखो, ते तैयारी करो बी एग्ज़ाम की, लेकिन और भी साइड में फोकस रखो और तैयारी करता रहो, तैयारी कदे मत छोड़ो। और ज़्यादा से ज़्यादा भाई दोस्त ही घराना ही बाकी भी सहायता लो, एकदम अब इंटरेक्शन रखो ताकि मतलब की जरूरत ना पड़े।
यानी कि भाई फैमिली की के साथ में टच रहनो, परिवार के साथ में, या कुछ ज्यादा दोस्त भी कौन रखना, एक आधो रखनो पर वो ऐ को रखनो कि आपनो है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जो मतलब पढ़ाई में भी साथ दे आपके और आपको अच्छी तरह से जाने, मतलब वही लंबा दोस्त मतलब वही है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसे तो दोस्त तो मतलब बनाओ बट ज़्यादा मतलब वो इतना मतलब पढ़ाई पे ध्यान रखो।
अजय देखा फर्स्ट बार में सेकंड बार में था, थर्ड बार में, फर्स्ट बार सेकंड बार जब नहीं हुई हो तो हताश भी होया होगा, परेशान भी होया होगा।
मारो थर्ड बार में। जी मैं मेरा Interview तक मैं Interview तक जा रहा था, दोनों बार मैंने Interview दिए थे, फाइनल राउंड तक पहुंचा था, लेकिन जैसे वैकेंसियाँ काफ़ी कम हो गई हैं अभी, तो वही है दस दस पंद्रह नंबर से रह रहा था, तो मेरे को उसका मतलब मैं डिसअपॉइंट नहीं था कि मेरे को ये था कि मैं फाइनल राउंड तक पहुंच रहा हूँ, मतलब मेरे को कोई मतलब वो दिक्कत नहीं है, वैकेंसी मतलब इस बार नहीं है तो मेरा नेक्स्ट टाइम हो जाएगा, मेरे को वैसा डिसअपॉइंट वाला कुछ था नहीं, वही था।
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब बस इजान माइंड में कौन लेनी, दिमाग में नहीं लेनी।
नहीं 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 मैम, वो वैकेंसी आती रहती है, आप ट्राई करते रहिए। दूसरी चीज़ के लिए कर दी मैंने, जैसे गेट एग्जाम के लिए करा साथ साथ में, तो मेरे उसमें भी 159 रैंक थी, तो उसमें मेरा आईसीएल में मतलब ICL one of the best मतलब पीएसयू, पीएसयू है, तो उसमें मेरा हो गया था।
हम्म, हम्म।
फिर
तो अ, छोटा भाई बहन ही बह क्या कर रही
एक छोटा भाई है, वो आईआईटी दिल्ली से सिविल इंजीनियरिंग कर रहा है, बहन है वो कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर से एग्रीकल्चर में बीएससी कर रही है, बीएससी बीटेक।
हैं? हम्म, अच्छा, मम्मी पापा को किसको सपोर्ट रही हो?
मम्मी पापा को एकदम ज़ोर को सपोर्ट है मैम, उन्होंने तो पूरा
अच्छा, मम्मी खान पीन को सागड़ो ध्यान रखे होगो।
नहीं, खान पीन को तो मैं यहाँ पे मतलब रहता नहीं हूँ घर पे तो मतलब, लेकिन घर पे आता हूँ तो मतलब काफ़ी ध्यान रखती हैं वो तो।
अच्छा, जब रिजल्ट आयो बी टाइम पर के कुछ कर रहा थे?
मैम मैं तो पढ़ रहा था, मैं पढ़ ही रहा था, तो मैंने रिजल्ट देखा तो घर पे मम्मी थी, उनको बताया मैंने कि मेरा हो गया सिलेक्शन।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पापा भी, पापा तो स्कूल में थे, तो उनको कॉल करके बताया कि हाँ पापा जी मेरा सिलेक्शन हो गया है।
हम्म, हम्म।
तो थोड़ी देर तो मतलब सरप्राइज ही थी कि भाई रिजल्ट ही नहीं आया अभी, ऐसे झूठ बोल रहा है तू, हाँ हाँ ही कर रहे हो तू, कोई बेफालतू क्या ही, सच बता।
हम्म। यही कर तो होगो। हम्म, हम्म, हम्म।
फिर मैंने सच बोल रहा हूँ मैं। तब उन्होंने बोला ठीक है फिर तो, फिर उनके चेहरे पे खुशी थी इतनी।
जब कोटा गया बाहर गया तो बी टाइम पर भी काफी सारा जो चीजा ही बाको ताने फेस करना पड़ो, काफी चीजा को सामना करना पड़ो, तो बी टाइम पर कैसी के कुछ निकले स्टूडेंट कि मम्मी पापा दूर जाना भी एक थोड़ो सो।
जी मैम बिल्कुल, मैं तो ट्वेल्थ करके गया था तो इतना समझदार तो हो गया था, लेकिन फिर भी मतलब वहाँ पे वहाँ का एनवायरनमेंट अलग है। वहाँ पे जैसे टेस्ट सीरीज वगैरह होती हैं तो कंपटीशन भी इतना बहुत ज़्यादा कंपटीशन है मैम।
हम्म,
तो मतलब उस टाइम मैं तो अकेला गया, पहला गया था यहाँ से मेरे फैमिली से, तो ज़्यादा था नहीं, तो उस टाइम वहाँ पे दिक्कतें आती हैं काफ़ी, खाने पीने की दिक्कतें आती हैं, और भी जैसे अकेले रह रहे हो तुम तो अकेला भी फील होता है, और मतलब केस भी होते रहते हैं, ऐसे अजीब अजीब केस होते रहते हैं वहाँ पे, सुसाइड वगैरह का भी है, तो थोड़ा वो भी खुद को भी थोड़ा फील होता है कि स्ट्रोक।
बिल्कुल। मतलब खुद ना थोड़ो स्ट्रोंग रखो।
हाँ वो तो मैम वो तो अपने आप को ही करना पड़ेगा, खुद को ही करना पड़ेगा।
हम्म।
वो तो पेरेंट्स भी क्या तीन चार महीने मतलब एक दो महीने चले जाएंगे साथ में, लेकिन वो भी उनके भी काम है, वो आपके पास तो रह नहीं सकते हैं, वही है।
तो भाई काफी देर हो ये भी वेट करन लाग रहे हैं, भी बातचीत करांगा और बहुत ज्यादा परिवार का भी खुशी है और सबका खुशी है। तो सबसे पहले तो आंटी जी राम राम।
हाँ, राम राम।
राम बोलनो है ये कोनी कुछ एकदम हड़बड़ानो है ही कोनी। <laughs> अड़ी ना जाओ। पहले तो बताओ कि बेटो तो देखो कदे ही कोनी बताओगे कि भाई मैं बचपन में बदमाशी गारो हो कया को थे, बताओ कि कया कहा पुनीत जी बचपन में?
शुरू से ये अच्छा लड़का था।
काफी लोकल भाषा में बोलो, हिंदी छोड़ो। सरू कया कहा?
बहुत बहुत शुद्ध और अच्छा हो।
मतलब ये बदमाशी कर आगे।
नहीं बदमाशी को नहीं में।
हम्म, दो बेटा ही थारे, एक बेटी है, तीन में कौन बदमाश है?
हाँ ये दो लड़ सभी ठीक है।
आंटी जी इतनी तो समझ रहे हैं कि फोन पर आवेगी। <laughs> बड़ो बेटो शरारती है या छोटो बेटो?
सभी बरोबर हैं भी तो।
हम्म, हम्म। तो जब भाई थे तो घर रिया करता थे, पढ़ेड़ा हो कौन पढ़ेड़ा है बताओ? कोनी ना बता दो तो कितना आठवीं तक जहाँ थे आया तो पढ़ लेता कि भाई छोरो सही लिखा है कि गलत लिखा है कि कोई अच्छी बात लिखा है, पढ़ाई की यही कुछ लिखा है, ये तो थे पढ़
हाँ पढ़ेड़ा आठ आठ अरे तो उनका पापा जी जो टैकल करता रहता, मन मौका ही कौन मिलो कभी।
हैं। <laughs> तो थे टैकल कौन करेंगे?
हाँ मैं भी टैकल करता।
मम्मी तो मैं भाई थप्पड़ा में टैकल कर सका है।
मैं थप्पड़ थापड़ कौन मारी भाई, थप्पड़ थापड़ कौन मारी।
बिल्कुल कौन मारी।
हाँ।
हम्म।
जब थाने यह पतो लाग्यो कि भाई सिलेक्शन हो गो है और तीसरी बार होयो, क्योंकि दूसरी बार बिल्कुल ये टच हो कि वापिस आया तो कठे ना कठे थारे भी हताश होया थे भी परेशान होया होगा कि भाई हुयो को नहीं। जब थाने यह पतो लाग्यो कि भाई होगो सिलेक्शन तो बी टाइम पर के कर रहा और के खुशी ही थाने?
कि मैं बाहर बैठी थी और जाके मेरे धोख खाई कि मम्मी मेरा सिलेक्शन हो गया।
हम्म।
वो बहुत बड़ा बहुत खुशी की बात है, बहुत बड़ी बहुत खुशी की बात हो गई और बढ़िया काम हो गया भाई, हमारी भी इच्छा पूरी हो गई।
हम्म, हम्म, हाँ। हम्म। आंटी जी पूरी हिंदी बोलेंगे आज तो। <laughs> अपनी बोलना चाहिए कहते हो कि मेरे तो जोर की खुशी हुई भाई।
हाँ, जोर की खुशी हुई।
अंकल जी भी ही बनो हुए बातचीत करांगे। हाँ जी अंकल जी, राम राम।
हाँ, राम राम जी, राम राम।
पहले तो ये बताओ कि किसोक लाग रहो है?
अजय पहले तो मैं आप झलको झुंझुनू खुशबू जगह में हमारे घर पर पधारे हैं, इसलिए मैं उनका स्वागत करता हूं। और काफ़ी दिनों से मेरे मित्र हैं, ये जो रोहितास मेरे पास खड़ा है, ये खुशबू जी के हमेशा झलको देखते हैं, उनकी वा-, वार्तालाप सुनते हैं और इसलिए आज हमें भी सौभाग्य मिला है कि हमारे घर पर पहुंचे हैं।
अच्छा।
तो सबसे पहले मैं झलको झुंझुनू का स्वागत करता हूं।
धन्यवाद अंकल जी। और टीचर ही अंकल जी तो देखो कत्तो स्पष्टीकरण करियो है। <laughs> तो जब ये स्कूल में जाया करता बच्चा, आज तो देखो तो भाई बच्चा मन और जो छोटा देख की मन एक गाइडेंस मानेगा कि गुरु मान सकी कि भाई अच्छी बात सुनेगा तो दो बात भी अपने अंदर डालेगा तो बहुत अच्छी बात है।
हाँ।
जब टेंथ तक भाई जा पढ़ाई करी ही गवर्नमेंट तक, गवर्नमेंट स्कूल के अंदर, तो बी टाइम पर थे ही आने छोड़ के आता कहीं के कुछ हो?
हाँ, हाँ जी। देखो खुशबू जी, क्या है कि ये बच्चे हमेशा क्या है, हमारे एक ढाणी है श्री कृष्ण नगर, आजकल तो वो, अ, पहले हीरो की ढाणी था, अब तो क्या है कि पहले मिडिल स्कूल था और मैं मिडिल स्कूल का टीचर था।
हम्म। थोड़ा आगा हम्म।
तो वो मतलब अपने झुंझुनू ज़िले का जो श्री कृष्ण नगर है वो थोड़ा डेजर्ट इलाका है, तो वहाँ कोई साधन नहीं थे, मोटरसाइकिल भी जाती थी तो वो भी क्या है कि टीबे टीले टीले थे, तो कभी मोटरसाइकिल रास्ते में पंचर होती, कभी रुक जाती, यानी मतलब दुर्गम रास्ता था।
हम्म। हम्म।
तो मैंने इन बच-, हाँ, परेशानी आती, तो मैंने बच्चों को साथ ही रख लिया वहाँ।
परेशानी आती।
तो पहली क्लास में हमारी जो गवर्नमेंट स्कूल जिसमें मेरे साथी एक खड़े हुए हैं, पवन कुमार जी व्याख्याता, ये मेरे साथी हैं, तो इनकी भी हमें, अ, बच्चों के ऊपर काफ़ी इनका ध्यान रहा और विशेष करके टीचर के बच्चे होने के नाते थोड़ा सा इनका लाड प्यार भी खूब मिलता रहता था।
हाँ। अच्छा।
मतलब क्यों भाई टीचर है ना, टीचर के बच्चे को तो देखो ये होता है कि थोड़ा और भी ध्यान दे-, देंगे मतलब।
अच्छा, अच्छा। दे।
तो ये शुरू से ही क्या है कि हम उससे ग्रामीण भी नहीं, वो ढाणी का सा क्षेत्र है खुशबू जी, और उसी में पढ़े आठवीं तक।
हम्म।
आठवीं के बाद में फिर हम चनाना आ गए।
हम्म।
तो चनाना में भी क्या हुआ कि ये जो गवर्नमेंट स्कूल में ही गवर्नमेंट मेरे साथी थे, उन्होंने कहा कि भाई आपका बच्चा टैलेंट है तो इसको आप मतलब क्या है कि गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाते हो तो गवर्नमेंट में ही अपने बच्चे को पढ़ाना चाहिए। तो मैंने साथियों की बात को माना और मेरे बच्चे को मैंने गवर्नमेंट स्कूल में दाखिला करवाया। गवर्नमेंट स्कूल में क्या है कि ये अपने स्तर पर ही पढ़ा, कोई अलग से इनको पढ़ाई वढ़ाई की कोई व्यवस्था नहीं थी।
तो ट्यूशन वगैरह।
भाई मगो अपने को तो पढ़ाना है तो खुद के ऊपर ही डिपेंड करेंगे, मतलब ट्यूशन व्यूशन हमने तो कभी नहीं तो लगाया और नहीं कभी बच्चे ने ये कहा कि मैं ट्यूशन व्यूशन करूंगा। स्वयं के हिसाब से गुरुजनों के आशीर्वाद से ही दसवीं में अच्छे अंक लेके आया। उसके बाद में फिर यहाँ थोड़ी दिक्कत आ गई खुशबू जी की, यहाँ मतलब अपने साइंस वाली फैकल्टी नहीं थी,
आसपास को माहौल बया को कोनी पढ़ाई को।
नहीं साइंस वाली फैकल्टी नहीं थी, तो हमें दिक्कत आ गई कि भाई बच्चे को अब एडमिशन कहाँ करवाएं।
अच्छा, फैकल्टी भी कोनी।
तो लोग, लोगों ने भी बताया, आप जैसे साथियों ने भी, इन्होंने भी बताया, गुरुजनों ने कि भैया तो अपने गुडा, उसमें मैंने इनका मतलब मैथ में एडमिशन करवाया और वहाँ बच्चा मतलब पहले स्थान पर रहा, अच्छी।
और भी गवाना कोटा भेज दिया।
उसके बाद में इसको कोटा भेज दिया।
तो अंकल जी आज किसोक लाग रहा है?
देखो खुशबू जी, आप हमारे घर पधारे हैं, मतलब ये मेरे साथी और मेरा परिवार खड़ा है, बच्चे पूरा घर भरा पड़ा है और आप आने पर मुझे बड़ी बहुत प्रसन्नता हुई है कि आप इतने मतलब आज के जो मौसम को देखते हुए रिमझिम रिमझिम वर्षा हो रही है, फिर भी आप मतलब इनका मुकाबला करते हुए हमारे घर तक पहुंचे हैं। इसके लिए तो हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और वातावरण बहुत ही अच्छा लग रहा है आपका, ये मानो।
बिल्कुल। और भाई देखा तो मैं भी थोड़ी सी लेट कर दी आन में, पर कोई बात को नहीं दे रहा दुरुस्त <laughs> वही बात है।
जब ग्रामीण क्षेत्र का अपना बच्चा कोई इतनी बढ़िया रैंक लेके आता है तो उसकी सन्ने खुशी हो है भी चीज़ की, और वह खुशी जो है वह हमारे से चेहरे पर भी थान दिखाई दे रही है। और थारो विशेष तौर से झलको झुंझुनूं को मैं इसलिए इंतजार कर रहा है ताकि जो अपना और बच्चा है गाँव का ढाणिया का बाने भी प्रेरणा मिले कि गांव में ढाणी में रह के भी अपना जो बच्चा है वो वो लक्ष्य हासिल कर सकें जी कि वो जो सपना वो देख रहे हैं। और कई बच्चा तो इसलिए रह जाए कि बाका यह मन में रह के आप तो यह चीज़ हासिल कौन कर पाए, यह चीज़ तो बड़ी बड़ी कोचिंग या जो शहर में रहने बच्चे हैं वही हासिल कर पाए, तो यह चीज़ बहुत बड़ी है। अब जहाँ पुनीत को आज सिलेक्शन हुआ है तो यो छोटी बात को नहीं कि एक छोटा सा गांव लोयल में निकल के आज हमारा यो बच्चों है यो इंडिया लेवल पर प्रथम रैंक लेके आया है, जो कि दिल्ली में अपने जहाँ दिल्ली है, जोधपुर है, जयपुर में बड़ा तैयारी का जो सेंटर है वहाँ पर भी बच्चा को सिलेक्शन को नहीं है। और को गांव में और थे घर भी देखे हो कि एकदम साइड में यो घर है, आसपास कोई घर नहीं। तो आपको मम्मी पापा को भी बड़ो संघर्ष रही है मामले में कि मम्मी जी भैंस रखता, पिताजी हैं मतलब कदे बाइक पर थाने बताया पढ़ता उठता स्कूल जाता है, हैं?
बिल्कुल। हाँ भाई कच्चा रास्ता तो कच्चा रास्ता में तो वही बात है।
मेन बात यह है कि रामजी लाल जी जो हमारे साथी हैं, आकी एक विशेष बात है कि पुनीत को तो आज सिलेक्शन है, हमारे जो और भी बच्चा हैं ना जो है गरीब तबका का है, वंचित बच्चा है, बाकी रामजी लाल जी हमारी जो टीम है ग्रामीण प्रतिभा तलाश और करियर सेमिनार, को यही लक्ष्य है कि जो ग्रामीण अपने परिवेश का बच्चा है जिन्हें मोटिवेट करा, बाको हौसलो बढ़ावा ताकि वह बच्चा भी आगे निकल सके। और ये चीज़ में हमारा बहुत सा बच्चा ही जो डॉक्टर इंजीनियर भी बन चुके हैं। एक मोटिवेशन जो चीज़ है वह पढ़ाई में भी खुशबू जी बहुत बड़ी चीज़ है। आपा कोई बच्चा मोटिवेट करना कि बेटा तू ये काम कर सके है तो वो बच्चों कर सके है, अगर बिन कोई मोटिवेट करनी हो तो। यह चीज़ है, इन्हें देख के ही मैं चाहो कि जहाँ पुनीत है एक जो रैंक आई है तो एक जरिए और लोगों भी पता चला है कि थारा आसपास का बच्चा इतनी बड़ी रैंक लेके आ रहे हैं, तो थे भी प्रयास करेगा तो बहुत आगे तक जा सको।
अंकल जी भाई काफी देर सुबह वेट कर रहे हैं हमारो।
हाँ, खुशबू जी सुबह ही आ गो, मैं तो आज ये फोन करो भाई क्या नाम रामजी लाल जी, ये मेरे बचपन के दोस्त हैं, साथ पढ़े, हम साथ ही रहे। और मैं तो खुशबू जी इस घर में मतलब आता जाता रहता हूँ, बच्चों को भी देखता हूँ, तो मैं तो पहले भी बता दिया था इनको बच्चों के बारे में, भाई वो कहा होता है कि अपना देसी भाषा में बोले सपूत का पग तो पालना ही दे।
अच्छा। पालना भी दिखी।
हाँ, तो ये बच्चे है ना शुरू से ही होनहार थे, इनको है ना मतलब और इधर उधर की बातों में या कोई आलतू फालतू के दोस्तों में घूमना फिरना, सिर्फ पढ़ाई के सिवा और इनका ना कोई काम नहीं था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो पढ़ाई पढ़ाई साहब।
पढ़ाई पढ़ाई बिल्कुल।
हाँ, मन तो साहब बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे मेरा बेटा ही है ना आज ये इतनी बड़ी हाँ हासिल किया है।
तो आज थाने की शौक लाग रहा है मुकाम हासिल, क्योंकि भाई ये बचपन देखता है ही आपा बड़ा देखा तो यहाँ लगे कि हाँ ठीक है, बचपन आपा कोई भी बच्चा देखा तो वो एक अलग ही खुशी रहे कि भाई धीरे धीरे बड़ो हुआ है अभी का बाद में।
हम्म, हाँ हाँ सही है, सही है, सही बात है साहब।
हम्म, तो आपका छोटा भाई आप ही हो ना?
हाँ ये है।
<laughs> हाँ जी नमस्ते, क्या नाम?
आपका ब- मेरा नाम रविकांत है। उम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे घर पर पधारे।
बिल्कुल थे क्या करो हुए?
मैं आईआईटी दिल्ली में हूँ, सिविल इंजीनियरिंग मेरी ब्रांच है।
हम्म,
और मुझे बहुत खुशी हुई कि मेरा भाई IES बना। मैं एक बार ये मेरे भैया दिल्ली में तैयारी करते हैं तो मैं एक बार रूम पे गया था तो ये दिन रात लगे रहते थे।
हम्म।
इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी, यहाँ तक कि ये नहाते भी नहीं थे। इन्होंने <laughs> इन्होंने दिन रात एक कर रखी थी। मैंने इन- इनको कहा कि ये एक तौलिया था, इसको तो धो लो कम से कम, तो इन्होंने उसकी परवाह नहीं की, इन्होंने पढ़ाई कंटिन्यू रखी। तो इनसे मैं बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुआ कि हम मेरे को एक ऐसा भाई मिला है जिससे मैं कुछ सीखूं।
आपको कहने को मतलब यही है कि भाई मेरा भाई पढ़ाई ने इतनो फर्स्ट मानता कि भाई पढ़ाई मेरे लिए सब कुछ है, तो नहाया भी कौन करता।
हाँ, मेरा कहने का मतलब है कि वो अपने लक्ष्य को पाने के लिए सब अपने जितनी भी उसमें जो कैपेसिटी है वो सारी झोंक दे रहा है।
हम्म,
और ये अ, हमारे परिवार में पहला कोई IES में इस यूपीएससी परीक्षा में किसी का खाता खुला है और हमारे परिवार, देश का और मेरे माता-पिता सभी यहाँ पर खड़े हुए प्रियजनों का इन्होंने नाम ऊंचा किया है।
बिल्कुल।
खुशबू जी, आपका हमारे प्रांगण में बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन है।
पड़ोसियों के हमेशा होती जलन है, लेकिन हमारे बहुत खुशी है क्योंकि हम कभी ऐसे समझते नहीं कि हम पड़ोसी हैं इनके, हमारा बिल्कुल भाई भाई है।
भाई पड़ोसी परिवार का ही हुई ही आपा तो एक भाई बात है कि बोल दें कि भाई हमारे पड़ोस में रही ही और परिवार ही है, अगर थारे कोई छोटो काम है तो ये जाऊंगा आके तो थे आओगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और देखो सब अच्छी बात है कि मैं आया तो ये आया, थाने क्या मेरो पड़ो।
मैं आपको सुबह ही इंतजार कर रहा, हमारे गुरुजी ही पिता तुल्य, तो ये बिल्कुल जो भी आके छोटो सो भी एक कोई कया करे ना बोले आपा बांध देवा, तो भी मैं भी पहले आया के बाहर आके बाज के आए, तो वह बात है, मैं तो सदा तैयार रहा।
हम्म, हम्म। <laughs> तो आने देखी थाने की शौक लाग रहे कि भाई आज अच्छो मुकाम पायो है।
आने मान तो बहुत खुशी हो रही है, लेकिन पूरा गांव में यह चर्चा को विषय है कि पहली यूपीएससी सर्विस क्लियर करने वाला हमारा पड़ोसी भाई ये मुकाम हासिल किया, तो बड़े पूरे गांव में बड़ा हंसी खुशी का माहौल है मैडम।
तो लगातार वीडियो के माध्यम से देखे है कि भाई चनाना लॉयल रहने वाला बहन लॉयल का ही चनाना के अंदर रही ही। तो पुनीत मीणा जी हूँ आप बातचीत करी पूरो परिवार अपने साथ में बहन जनरल के आवाज़ बातचीत करा तो बयालीसवीं आकी रैंक और एस टीम आपको फर्स्ट ऑल इंडिया मैं फर्स्ट नंबर आपको आयो है। पूरा परिवार अपने साथ में हो और काफी देर आप बातचीत भी करी। हाँ तो वीडियो शेयर जरूर करना है। अगर ये वीडियो देख कि एक बच्चों भी अपनी लाइफ में अपनी जिंदगी में जो शब्द ये बोला ही जो बातें अपना बताई अच्छी अच्छी वह अपने अंदर उतारा है तो बहुत अच्छी बात है। तो स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंचाना। जय हिंद, जय राजस्थान, राम राम जी।